नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री आज पलामू की 5,48,000 महिलाओं के खाते में भेजेंगे 1-1 हजार रुपए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गुरुवार 22 अगस्त को पलामू जिले के मेदिनीनगर स्थित चियांकी हवाई अड्डा परिसर में आयोजित कार्यक्रम में भाग लेंगे। वे पलामू प्रमंडल के 5,48,000 लाभुकों को Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना की राशि भेजेंगे। शहर में सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद है। चियांकी हवाई अड्डे से लेकर सर्किट हाउस तक विभिन्न चौक चौराहों पर बैरिकेडिंग की गई है ताकि सीएम के आगमन के समय किसी तरह की कोई बाधा उत्पन्न न हो। विभिन्न चौक चौराहों पर दंडाधिकारी व पुलिस बल की तैनाती की गई है। बता दें, Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना का प्रमंडल स्तरीय कार्यक्रम गुरुवार को होगा। इसे लेकर चियांकी हवाई अड्डा परिसर में तैयारी पूरी कर ली गई है। कार्यक्रम दोपहर 1 बजे से आयोजित है। कार्यक्रम में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मुख्य अतिथि होंगे। वहीं विशिष्ट अतिथि के रूप में श्रम नियोजन, प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग तथा उद्योग विभाग के मंत्री सत्यानंद भोक्ता, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग, उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के मंत्री बैद्यनाथ राम, पेयजल एवं स्वच्छता विभाग Jharkhand के मंत्री मिथिलेश ठाकुर, महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के मंत्री बेबी देवी और कृषि पशुपालन सहकारिता विभाग, आपदा प्रबंधन विभाग के मंत्री दीपिका पांडे सिंह शामिल होंगी। रांची में बीजेपी की युवा आक्रोश रैली 23 को डीजीपी ने दिए निर्देश। भाजपा की युवा आक्रोश रैली 23 अगस्त को रांची के मोराबादी मैदान में होगी। राज्य के सभी जिले से हजारों की संख्या में बीजेपी कार्यकर्ता और नेताओं के रैली में भाग लेने की उम्मीद है। इस दौरान विधि व्यवस्था की गंभीर समस्या उत्पन्न नहीं हो, इसको लेकर डीजीपी अनुराग गुप्ता ने बुधवार की शाम सभी जिलों के एसपी एसएसपी के साथ समीक्षा बैठक की है। समीक्षा बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई। बैठक में रेंज के डीआईजी और जोनल आईजी भी शामिल हुए। डीजीपी ने जिलों के एसपी एसएसपी को विधि व्यवस्था बनाए रखने को लेकर जरूरी दिशा निर्देश दिए। इसके साथ ही डीजीपी ने रांची के एसएसपी को कहा है कि मोराबादी मैदान और सीएम आवास के 1 किलोमीटर के दायरे में सड़क व आसपास में जाम ईट पत्थर को हटावे। उन्होंने एसएसपी को सीएम आवास व मोराबादी मैदान के आसपास पर्याप्त संख्या में पुलिस बलों की तैनाती की भी निर्देश दिए हैं। चंपाई सोरेन ने नई पार्टी बनाने का किया ऐलान। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन ने जेएमएम से बगावत करते हुए बुधवार को नई पॉलिटिकल पार्टी बनाने का ऐलान किया है। सोरेन ने साथ ही कहा है कि वे दूसरे दलों से गठबंधन का विकल्प भी खुला रखेंगे। उन्होंने 3 दिन पहले Jharkhand मुक्ति मोर्चा पर अपमान करने का आरोप लगाया था, जिसके बाद उनकी बीजेपी में जाने की अटकलें तेज हो गई थी। बता दें, चंपाई सोरेन ने कहा, मैं रिटायर नहीं होऊंगा, नई पार्टी बनाऊंगा, नई पार्टी को मजबूत करूंगा और अगर रास्ते में कोई अच्छा दोस्त मिलता है तो उसके साथ आगे बढ़ूंगा। एक सप्ताह में सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा। इससे पहले चंपाई सोरेन ने रविवार को कहा था कि बतौर मुख्यमंत्री उन्होंने अत्यधिक अपमान झेला, जिसके बाद वह वैकल्पिक राह तलाशने के लिए मजबूर हो गए।
Jharkhand में आज भारी बारिश के आसार। Jharkhand में मानसून सक्रिय है। बीते 24 घंटों में राजधानी के आसपास इलाकों और कोल्हान में बारिश हुई। इसके अलावा सिमडेगा, बोकारो, खूंटी के कई इलाकों में अच्छी बारिश हुई है। मौसम विभाग की माने तो 24 अगस्त तक मानसून सक्रिय रहेगा। वहीं 25 अगस्त से मानसून की गतिविधि थोड़ी धीमी पड़ सकती है। बता दें, रांची स्थित मौसम विज्ञान केंद्र ने कहा है कि गुरुवार को रांची के साथ गुमला, सिमडेगा, पूर्वी सिंहभूम, खूंटी, सरायकेला, पश्चिमी सिंहभूम समेत संताल परगना के सभी जिलों में भारी बारिश की संभावना जताई गई है। वहीं 23 अगस्त को चतरा, हजारीबाग, गिरिडीह, बोकारो, धनबाद, देवघर, दुमका, जामताड़ा, पाकुड़, गोड्डा, साहेबगंज के कई इलाकों में भारी वर्षा के आसार हैं। Jharkhand कैबिनेट की बैठक 29 अगस्त को। Jharkhand कैबिनेट की बैठक 29 अगस्त को होगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक शाम 4 बजे से शुरू होगी। इस दौरान कई अहम प्रस्तावों पर कैबिनेट से मुहर लगेगी। मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग द्वारा इसकी सूचना दी गई है। Jharkhand मंत्रालय के मंत्रिपरिषद कक्ष में बैठक आयोजित की जाएगी। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में पिछले 24 जुलाई को Jharkhand कैबिनेट की बैठक हुई थी, जिसमें 30 प्रस्तावों पर मंत्रिपरिषद ने मुहर लगाई थी। इसके तहत Jharkhand के मंत्री समेत अधिकारियों को मोबाइल की सुविधा देने के प्रस्ताव को कैबिनेट ने मंजूरी दी थी। वहीं मुख्यमंत्री बहन बेटी मई कोई स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना के नामांकन में संशोधन को स्वीकृति दी गई थी। इसके नए नामांकन Jharkhand मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना को मंजूरी दी गई थी। भारत बंद ने ले ली धनबाद की किशोरी की जान। भारत बंद ने Jharkhand के धनबाद जिले में एक किशोरी की जान ले ली है। SC/ST आरक्षण पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ आओ Jharkhand बंद की वजह से जगह जगह पर बैरिकेडिंग लगाकर सड़क को जाम कर दिया गया था। इसी वजह से युवती को अस्पताल पहुंचने में देर हो गई और अस्पताल में डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। बता दें, धनबाद के शासन बेरिया पंचेरी की रहने वाली 14 वर्षीय किशोरी बुधवार को अपने घर के समीप अज्ञात दोपहिया वाहन की चपेट में आ गई। गंभीर रूप से घायल पायल कुमारी को परिजन निजी वाहन से अस्पताल ले जा रहे थे। SNMMCH ले जाने के रास्ते में कई जगह बंद समर्थकों ने सड़क पर आवागमन ठप कर दिया था। बंद समर्थकों की ओर से लगाए गए अवरोधकों की वजह से उन जगहों पर जाम लग गया। किसी तरह किशोरी के परिजन उसे लेकर अस्पताल पहुंचे। वहीं अस्पताल में भर्ती कराया गया। इमरजेंसी में डॉक्टरों ने उसका इलाज भी शुरू किया, लेकिन कुछ ही देर बाद किशोरी की मौत हो गई। दही हांडी फोड़ने वाले टीम को मिलेगा 1 लाख का पुरस्कार। रांची शहर में तेजी से श्री कृष्ण जन्मोत्सव की तैयारी चल रही है। इसमें पूरा शहर जुट चुका है। पहले शहर में जन्मोत्सव छोटे पैमाने पर मनाया जाता था, अब इसे बड़े पैमाने पर मनाया जाने लगा है। बता दें, राजधानी में अल्बर्ट एका चौक और मोराबादी मैदान दोनों ही जगह पर भव्य तरीके से श्री कृष्ण जन्मोत्सव मनाया जा रहा है। वहीं इस साल भी तैयारी शुरू हो चुकी है। इस साल अल्बर्ट एका चौक पर श्री कृष्ण जन्मोत्सव 2 दिनों के लिए मनाया जाएगा। 26 और 27 अगस्त को कार्यक्रम किया जाएगा। 26 अगस्त को समिति की ओर से धरित्री कला केंद्र की निर्देशिका मत्ती गार्गी मेलकानी के नेतृत्व में बाल कलाकारों द्वारा भाव नृत्य प्रस्तुत एवं कोलकाता के कलाकारों की ओर से राधा कृष्ण के भावपूर्ण नृत्य प्रदर्शन के साथ प्रस्तुति की जाएगी। भारत बंद कराने सड़कों पर उतरे जेएमएम कार्यकर्ता। Jharkhand में भारत बंद का व्यापक असर देखने को मिल रहा है। सुबह से ही झामुमो, कांग्रेस, वाम दल और सामाजिक संगठन के कार्यकर्ता शहर को बंद कराने के लिए सड़क पर उतर आए हैं। सड़क से लेकर गलियारों तक में सन्नाटा पसरा हुआ है। सड़कों पर वाहनों का परिचालन बिल्कुल ठप पड़ा हुआ है। सरकारी बस, ऑटो और सरकारी वाहनों के नहीं चलने के कारण यात्री को वापस लौटना पड़ा। वहीं धनबाद जिले में भी भारत बंद का असर देखने को मिला है। शहर की सड़कों पर यातायात पूरी तरह से प्रभावित रहा। जगह जगह बंद समर्थक सड़कों पर उतरे, सड़क जाम किया और मोटरसाइकिल रैली निकाली गई और नारेबाजी की गई। बंद को देखते हुए धनबाद पुलिस की टीम जगह जगह पर तैनात दिखी। चंपई दा विभीषण तो रावण कौन। Jharkhand सरकार में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता द्वारा पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन को विभीषण कहे जाने पर आजसू प्रमुख सुदेश महतो ने तंज कसा है। सुदेश महतो ने कहा है कि अगर चंपई दा विभीषण है तो राज्य में रावण कौन है, बन्ना गुप्ता को बताना चाहिए, वैसे जनता सब जानती है। सुदेश महतो मंगलवार को पूर्वी सिंहभूम जिले के पटमदा प्रखंड के कटनी में एक समारोह को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा है कि झामुमो के चरित्र में विकास नहीं है, झामुमो ने सिर्फ एक परिवार का विकास किया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का नाम लिए बिना सुदेश महतो ने कहा है कि हम राम के भक्त हैं, लंका को ढहा देंगे, हमारी सोच पढ़ाई, दवाई, कमाई और न्याय है। चंपाई सोरेन को एस्कॉर्ट कर लौट रहे जवानों की गाड़ी पलटी। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन का एस्कॉर्ट कर लौट रहे पुलिसकर्मियों से भरा वाहन सड़क हादसे के दौरान पलट गया। वाहन में सवार एक जवान बीरबान सिंह की मौत घटनास्थल पर ही हो गई, जबकि वाहन में सवार एएसआई मनोज भगत सहित 5 पुलिसकर्मी गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों को इलाज के लिए टीएमएच में भर्ती किया गया है। घटना मंगलवार की देर रात मुड़िया मोड़ के समीप की है। रामगढ़ पुलिस ने ब्राउन शुगर तस्कर को किया गिरफ्तार। रामगढ़ पुलिस ने ब्राउन शुगर के साथ एक तस्कर को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर रामगढ़ थाना क्षेत्र के राजा बंगला के पास मादक पदार्थ बेच रहे एक युवक को गिरफ्तार कर लिया। जानकारी के मुताबिक रामगढ़ पुलिस के वरीय अधिकारियों को सूचना मिली थी कि एक युवक ब्लू रंग की अपाची बाइक से राजा बंगला के पास मादक पदार्थ बेचने का काम कर रहा है। रामगढ़ एसपी के निर्देश पर अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी के नेतृत्व पर छापेमारी टीम का गठन किया गया। गठित टीम ने राजा बंगला के पास एक युवक को ब्राउन शुगर के साथ गिरफ्तार कर लिया। युवक की पहचान रितेश कुमार उर्फ बॉबी पिता रामलखन महता के रूप में किया गया है।
जमशेदपुर से लापता विमान को खोजेगी इंडियन नेवी। मंगलवार की सुबह करीब 11:30 बजे जमशेदपुर के सोनारी एयरपोर्ट से टेक ऑफ करने के बाद से अल्केमिस्ट एविएशन का ट्रेनिंग लापता विमान को रांची से आई एनडीआरएफ की टीम काफ़ी मकसद के बाद भी नहीं खोज पाई है। अब लापता विमान को खोजने के लिए भारतीय नौसेना मदद करेगी। एनडीआरएफ की टीम सुबह करीब 10:30 बजे चांडिल डैम के अंदर घुसी। काफ़ी खोजबीन करने के बाद भी अल्केमिस्ट एविएशन के लापता ट्रेनिंग विमान को नहीं खोज पाई है। टीम के हाथ कुछ नहीं लगने पर दोपहर करीब 1:30 बजे डैम के अंदर से टीम बाहर निकली। उसके बाद दोपहर करीब 2:30 बजे दोबारा एनडीआरएफ की टीम डैम के अंदर घुसी। इस बार भी टीम के हाथ कुछ नहीं लगा है और शाम करीब 5:15 बजे टीम डैम के अंदर से बाहर निकल आई। धनबाद में भारत बंद असरदार दुकानदार को पीटा। अनुसूचित जाति व जनजाति आरक्षण के मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ भीम आर्मी एवं आरक्षण बचाओ संघर्ष समिति समेत विभिन्न सामाजिक संगठनों द्वारा बुलाए गए भारत बंद का बाघमारा में व्यापक असर रहा। डुमरा, बाघमारा, तुली पहाड़ी, खानूडीह, बसंती चौक समेत अन्य चौक चौराहों को बंद समर्थकों ने जाम कर दिया। इसमें महिलाएं भी बढ़ चढ़कर हिस्सा कर ली है। टायर जलाकर बंद समर्थकों ने विरोध जताया। बंद के कारण लोगों को आने जाने में काफ़ी परेशानी हुई। अभद्र टिप्पणी से भड़के बंद समर्थकों ने एक दुकानदार से मारपीट भी कर दी है और उसके खिलाफ थाने में शिकायत दर्ज कराई गई। बता दें, धनबाद में बंद समर्थकों ने जमकर उत्पात मचाया है। जमशेदपुर पूर्वी से एनडीए प्रत्याशी होंगे सरयू राय। Jharkhand में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी हलचल तेज हो गई है। सभी पार्टियां अपने अपने स्तर पर तैयारियां और उम्मीदवारों का चयन करने लगी हैं। अब एनडीए गठबंधन में सहयोगी जदयू ने घोषणा कर दी है कि जमशेदपुर पूर्वी से पूर्व मंत्री सरयू राय एनडीए के उम्मीदवार होंगे। बिहार सरकार के मंत्री सह Jharkhand जदयू के प्रभारी अशोक चौधरी ने जमशेदपुर के माइकल जॉन ऑडिटोरियम में कहा है कि आगामी Jharkhand विधानसभा चुनाव में जमशेदपुर पूर्वी विधानसभा क्षेत्र से सरयू राय एनडीए के उम्मीदवार होंगे। पिछले विधानसभा चुनाव में निर्दलीय जीतने वाले वोटों से सरयू राय जीते थे, उससे डबल वोटों से जीतने का संकल्प जदयू के कार्यकर्ताओं ने लिया है। रांची के पूर्व डीसी छवि रंजन को मिली जमानत। जमीन घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आरोपी रांची के पूर्व उपायुक्त छवि रंजन को बुधवार को राहत मिल गई है। हाई कोर्ट से उन्हें जमानत मिल गई। चेशायर होम रोड की 1 एकड़ जमीन के फर्जीवाड़े से जुड़े मामले में उनकी ओर से दायर जमानत याचिका पर अदालत ने फैसला सुनाया। हालांकि वे जमानत मिलने के बाद भी एक अन्य केस में जेल में ही रहेंगे। बता दें, 4 मई 2023 को ईडी ने छवि रंजन को गिरफ्तार किया था।
पीजीटी रिजल्ट में गड़बड़ियां, सीबीआई जांच की मांग। Jharkhand स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक पीजीटी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के रिजल्ट में कई तरह की गड़बड़ियां सामने आई है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की वेबसाइट पर जारी अंक पत्र से इन गड़बड़ियों की पुष्टि भी हो रही है। मिसाल के तौर पर 100 अंकों के पेपर में अभ्यर्थी को 252 अंक दे दिए गए हैं। वहीं 78 प्रश्नों के सही उत्तर देने वाले अभ्यर्थियों को 156 की जगह 88.23100 अंक दिए गए। इन गड़बड़ियों को लेकर अभ्यर्थियों ने Jharkhand हाईकोर्ट में याचिका भी दायर की है। पूर्व में सुनवाई करते हुए हाई कोर्ट ने इस मामले में राज्य सरकार व जेपीएससी को जवाब दायर करने का निर्देश दिया था। मामले की अगली सुनवाई 31 अगस्त को होनी है। अभ्यर्थी मामले की सीबीआई जांच की भी मांग कर रहे हैं। रांची पुलिस ने टीएसपीसी के 3 उग्रवादियों को दबोचा। रांची पुलिस ने टीएसपीसी उग्रवादी के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए 3 उग्रवादियों को गिरफ्तार कर लिया है। ये सभी उग्रवादी किसी घटना को अंजाम देने की फिराक में जुटे हुए थे। बताया जा रहा है कि रांची के बुढ़मू थाना क्षेत्र स्थित छापड़ बालू घाट में टीएसपीसी उग्रवादियों के होने की सूचना मिलने के बाद बुढ़मू थाना और खलारी डीएसपी के द्वारा छापेमारी की गई। इसके बाद 3 उग्रवादियों को पकड़ लिया गया। गिरफ्तार आरोपियों के पास से एक कार्बाइन, मैगजीन, जिंदा कारतूस, 2 बाइक, टीएसपीसी का पर्चा, एक राउंटर, पिट्ठू, गोली रखने का पाउच सहित अन्य सामान बरामद किया गया। पकड़े गए आरोपियों में प्रकाश गांझू, राहुल लहरी और मोनू बड़ाई शामिल हैं। Jharkhand पुलिस अब लगाएगी जनता दरबार। Jharkhand पुलिस जल्द ही एक अनोखी पहल करने जा रही है। इसके तहत पुलिस अधिकारी अब सीधे आम जनता से रूबरू होंगे। दरअसल राज्य में यहां सरकार और मंत्रियों द्वारा आम लोगों की समस्याओं के निदान के लिए जनता दरबार लगाया जाता रहा है। अब Jharkhand पुलिस भी जनता की समस्याओं को लेकर जनता दरबार लगाएगी। राज्य के डीजीपी अनुराग गुप्ता ने इस संबंध में बताया है कि इसके लिए एक्शन प्लान तैयार किया जा रहा है। आम जनता और पुलिस के बीच के गैप को समाप्त करने के लिए जनता दरबार का आयोजन किया जाएगा। इससे जनता में जागरूकता और बिना किसी डर के पुलिस के साथ एक सुगम संबंध बनेगा। डीजीपी ने कहा है कि जनता दरबार में छोटे बड़े सभी प्रकार की शिकायतें सुनी जाएगी। इस जनता दरबार में पुलिस अधिकारियों की शिकायत आने पर उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। Jharkhand में होगा खेला। पूर्व मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के पाला बदलने की तैयारियों के बीच बुधवार को भी राज्य में राजनीतिक हलचल तेज रही। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आवास पर मंत्रियों और विधायकों ने पहुंचकर न सिर्फ एकजुटता प्रदर्शित की, बल्कि इस दौरान राज्य की ताजा राजनीतिक परिस्थितियों के अलावा विभिन्न योजनाओं पर भी विमर्श किया। पूरे दिन मंत्रियों और विधायकों का सीएम आवास आना जाना जारी रहा। इस दौरान Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस और भाकपा के विधायक उनसे मिलने पहुंचे।
सबों ने अपने अपने क्षेत्र से जुड़े विकास कार्यों पर सीएम का ध्यान आकृष्ट दिलाया। मंत्री कुमार मिथिलेश ठाकुर और बन्ना गुप्ता भी इस दौरान मौजूद रहे। चंपई सोरेन की गतिविधियों को लेकर भी चर्चा हुई है। उल्लेखनीय है कि मंगलवार को कोल्हान के 4 विधायकों ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात कर एकजुटता प्रदर्शित की थी। विधायकों ने स्पष्ट कहा था कि वे मजबूती के साथ उनके साथ खड़े हैं। भाजपाइयों ने निकाला मशाल जुलूस। हेमंत सरकार की वादा खिलाफी को लेकर भाजपाइयों ने बुधवार की शाम को शहरी क्षेत्र में मशाल जुलूस निकाला। भाजयुमो के बैनर तले झंडा मैदान से मशाल जुलूस निकाला गया, जो कि जेपी चौक पहुंचकर इसका समापन हुआ। इसका नेतृत्व भाजयुमो के जिला अध्यक्ष मिथुन चंद्रवंशी कर रहे थे। इस दौरान हेमंत सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की गई। इस मौके पर भाजपा जिला अध्यक्ष महादेव दुबे ने कहा है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चुनाव के पूर्व घोषणा किया था कि सरकार बनते ही प्रत्येक साल 5 लाख युवाओं को नौकरी देंगे और जब तक नौकरी नहीं तब तक बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री का कार्यकाल समाप्त होने को है, बेरोजगारों से जो वादा किया गया उसे पूरा नहीं किया गया। धन्यवाद।